नमस्कार मैं संगीता अर्ष हम लोग बनाएंगे मोदक्त इसको सिर्फ दो चीजों से ही बनाएंगे स्टार्ट हो गया है और इसमें मीठा तो बनता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इसके इसको अलग कर लेंगे इसके वाइट पार्ट को अलग करेंगे सबस्के तो अलग करेंगे इसके वाइट शर्ट करेंगे इसके अलग करते हैं इसे ग्राइंड कर लिया है अब हम जो करेंगे ये इसके क्रीम वाले पाट को इसमें एक टेबले स्पून डेसिकेट कोकोनेट को डालेंगे यह भी से हम मैश करेंगे इसे अच्छी तरह से मिला देंगे इसमें नारियल के बुरादे को डालने से इसमें अच्छी फ्लेवर आ जाएगी देखिए इस तरह से मिला लेंगे चौकलेट को माइक्रोवेन में एक मिनिट के लिए गरम करेंगे इससे बिगला लेंगे चौकलेट पिलल गया है अब हम इसमें जो ग्राइंड किया था हमने इसको डाल देंगे ऐसे अच्छी तरह से इसमें मिलाएंगे इस तरह से मिलाएंगे कि यह दूत की तरह बन जाए देखें इस अच्छी तरह से मिला लिया है विसे गूतने के लिए हम एक टेबल स्पून मिलकों मिलाएंगे इमें दूठ ज्यादा प्रियोग ने करना है थोड़ी मात्रे में ही डालनी है ताकि यह अच्छे सा डो बन जाए सबसे पहले हम इसके छोटो छोटो लोईया बना लेंगे करनाया रिया बना लेंगे अवर में व्यारिया प्रफॉमथथ करनाurs? करेंगे इस तरह से इसमें एक कोट करेंगे से इस तरह से बंद कर लेंगे और इसमें तूत्पिक किसायता से इस तरह से आकरिती दे देंगे देखें सारे को हम इसी तरह से बनाएंगे एक बात का ध्यान रहें जब भी इससे बनाएं चॉकलेट जब गरम रहे तभी बनाएं जैसे ऐसे चॉकलेट थंड़ी होते जाएगी फिर ये इस तरह से से नहीं लेपाएंगे सारे हम लोग इसी तरह से बना लेंगे देखें मोदक बनके रेडी है चाहें तो इससे नारियल के बुरादे में भी कोट भी कर सकते हैं या फेर इस तरह से भी रख सकते हैं यह देखी कते अच्छी लग रहे हैं यह रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और यदि मेरे यह रेसिपी आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले धन्यवाद झाल